Uniform Rod AB of Mask 2kg, Length 30 cm, Rest 30 cm, At Rest on a smooth horizontal surface तो यह is at rest, तो horizontal surface तो हम लोग उपर से देख रहा है, उपर से उपर से उपर से लोग देख रहा है, तो ऐसा कुछ हम लोग को देखे है यह हो गया मास, यह हो गया Rod AB, इसका मास का है, 2kg, Length 30 cm, An Impulse of Force 0.2 Ns is applied to the end A, to the end B, यहां पर हम लोग इंपल्स ती है, 0.2 Ns, The time taken with the rod to turn through its right angles will be y, yx seconds तो basically देखे, क्योंकि हम लोग ने यह impulse दिया है, तो therefore, angular impulse क्या हो जाएगा यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह होगे center of mass, तो 0.2 Ns, 10, 10, 0.2 Ns, into 30 cm, so this is going to be 15 cm in to 15 cm, and this is going to impart angular momentum, so therefore this would be i into omega, which is ml. square by 12, 2 kg into ml. square by 12, so 0.3 into 0.3 divided by 12 is 0.3 divided by 10, इंटो ओमेगा यह 15 cm है तो इसको 0.15 रिख लेते हैं इसको गुए 2 यह 0.2 है तो यह 0.2 चला लिए 2 2 भी चला लिए और इसको इंटो 3 तो 6 दो 2 सो ओमेगा विकाम्स 2 रेडियन पर सेक्ट ठीक है अब देखें ध्यान से यह थोड़ा से explain हम कर देते हैं कि कैसे लोग ने यह इसको अंगुलर इंपल्स को ऐसे नेकाना और इसको इंक्वेट किया ध्यान से समझें इंपल्स है तो इंपल्स क्या होता है F D T अंगुलर इंपल्स अंगुलर इंपल्स अंगुलर इंपल्स के वाप तो देखें ध्यान से तो टाव इंटू D T this is अंगुलर इंपल्स ठीक है तो टाव इंटू D T तो क्या हो जाएगा F इंटू L बाइटू D T और F इंटू D T हमको पता है तो इस इस F D T पता है अंको तो इंटू L बाइटू करतेंगे तो F D T इंटू L बाइटू करेंगे तो अंपा अंगुलर इंपल्स में जाएगा अभी ये ताव D T होका क्या है ये भी समझ लेते है तो टाव is equal to D L by D T so therefore टाव D T is actually equal to D L which is change in angular momentum ठेक है तो अब आजएगे ओमेगा होगया 2 radian per second अब जब omega हमको पता ही है तो omega into T यह होगा न थीटा theta क्या होगया time-t कर बेदर होगा turn at right angles so pi by 2 so this is equal to pi by 2 so omega is 2 2 into T is equal to pi by 2 so therefore T becomes pi by 4 so therefore x will be 4 thank you so